मुंबई के मूल निवासी कोली बंधु अपनी रोजी रोटी बचाने के लिए लगातार प्रयास कर रहे हैं। वर्तमान में मुंबई में कोस्टल रोड काम से मछली पकड़ने के लिए मुश्किल का सामना करना पड़ रहा है। इसके अलावा कुछ दिन पहले दादर मछली बाजार पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया था।
मछली बाजार पर हथौड़ा गिरने से कई मछुआरे आक्रोशित हो गए।
साथ ही बुधवार 25 अगस्त को आजाद मैदान में मछुआरों ने धरना दिया। लॉकडाउन के दौरान दादर के मीनाताई ठाकरे मछली बाजार में मछुआरों के बैठने पर रोक लगा दी गई थी। लॉकडाउन में ढील के बाद भी यहां मछुआरों के बैठने पर पाबंदी लगाई जा रही है। लगभग 500 से 600 लोग जैसे महिला विक्रेता, मछली ट्रांसपोर्टर, व्यापारी आदि इस मछली बाजार पर निर्भर हैं।
मछुआरों की रोजी-रोटी पर हथौड़ा क्यों चलाया जा रहा है?
यही सवाल मछुआरे पूछ रहे हैं। मछली पकड़ने के स्थलों को नष्ट किया जा रहा है क्योंकि समुद्र कोस्टल रोड के लिए भरा जा रहा है। इस मार्ग के लिए बनाए जाने वाले खंभों के बीच की मछली पकड़ने वाली नौकाओं आना जाने को लिए तकलीफ हो जाएगी। उन्होंने कहा कि परियोजना पर काम शुरू करने से पहले मछुआरों से सलाह नहीं ली गई, इसलिए मछुआरा समुदाय ने कोस्टल रोड परियोजना और दादर के मछली बाजार पर प्रतिबंध के खिलाफ रैली की है। Sachin Shigwan, RBK Times.